हेलो विद्धियत्य नमस्कार आज तभी का गोद्बोस स्वागत है हाई स्कूल परिक्चा दिसंबर दो हजार तेईस पिचोत्तर में से यदि पिचोत्ता नमबर आपको लेने है रुक जाना नहीं परिक्चा दो जाट तेईस चोईस में विशे संस्कृत का आपका पेपर रहेगा विद्धियत्यों कक्चा दसवी का पेपर है आपका आटरा दिसंबर का इस्टुडेंट्स पूरा कोश्यन पेपर का सोलुशन यहाँ पर हमें आपको करवाऊंगा एक से लेकर तेविस तक तो आप सभी विद्धियारती इस वीडियो को लाफ्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि आपका जो कुश्यन पेपर आने वाला है इससे बाहर नहीं होगा चलिए स्टुडेंट्स तो एक से लेकर हम पूरा तेविस तक एक से तेविस तक सभी प्रिष्णों के उत्तर यहाँ पर हम देखेंगे सब सफेले हमारे वस्तुनिष्ट प्रिष्ण रहेंगे पांच तक उसके बाद में हमारे दो-दो नंबर के तिन्ती नंबर के और चच्चा नंबर के प्रिष्ण रहेंगे पूरा सुलुशन कर आऊंगा इसी वीडियो में और जो दोस्त हमारे चैनल पर पहली बारा हैं आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और गंटी की बटन कॉल पर करिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिपिकेशन मिल सके पहला प्रिष्ण आप देखेंगे स्टुडेंट्स से आपकर उचित विकल्पम चितवा लिकत पूरा पेपर का सॉलुशन आपको देखने को मिलेगा दियान पूर्वक अपने कोपी में इन सभी प्रिष्णों को नोट करिएगा क्योंकि ये कोशन आपको पेपर में देखने को मिलेंगे देखिए यहाँ पर कोशन कह रहा है रामश्य इत्यस्मीन पदे विवक्ति अस्ति रामश्य इस पद में विवक्ति है तो इसमें जो आपकी विवक्ति होगी विवक्ति आपने याद करी होगी आप पढ़के जाओगे राम, रामम, रामेन, रामाय, रामात, रामश एक, दो, तीन, चार, पांच, छे सश्टी विवक्ति आपका इसमें राइट अंसर होगा अगला कुश्यन है कवी सब्द की दूतिय विवक्ति बहु वचन श्य रूपा मस्ती यहाँ पर कह रहा है कि कवी सब्द की दूतिय विवक्ति बहु वचन रूप क्या बनेगा तो यहाँ पर कवी सब्द की दूतिय विवक्ति बहु वचन जो रूप बनेगा वो बनेगा कवीन कवीन आपका correct answer होगा अगला question पित्रा इत्यस्मीन पदे वचनम अस्ती तो पित्रा इत्यस्मीन पदे जो वचन है वो हो जाएगा आपका एक वचन अगला question सस्टीव वक्ते एक वचनम सब्द रूपम अस्ती सस्टीव वक्ती का एक वचन सब्द रूप है तो इसका जो होगा आपका राइट अंसर होगा देखिए सश्ट्वी वक्ति है ना एक उचन रूप तो वो हो जाएगा आपका तश्च तश्च ये आपका करेक्ट अंसर होगा अगला प्रिश्च आप देखेंगे प्रिश्च नमबर पाच्वा अदोली की तेशु अव्यम नस्ति आगे जो पद लिखे गए उनमें से कोंसा अव्य नहीं है तो यहाँ पर आपका जो पुत्र हो जाएगा ये अव्य नहीं है अगला प्रिश्च है पसुना अपी उदिरितो अर्ता ग्रहयते अस्मीन वाक्ये अव्यम अस्ति यहाँ पर कहा जा रहा है कि पसुओ के द्वारा भी कही गई बातकर्त ग्रहन किया जाता है तो इस वाक्य में बताईए अव्य क्या है तो इसमें जो अपी है आपका क्या है अब यही आपका क्या होगा अंसर होगा अगला प्रिषन आप देखेंगे प्रिषन नमबर दो में आपसे कहरा है रिक्तिस्तान पूरतीन कुरुद यहाँ पर 6 करने के लिए कहरा है 2,3,4,5,6 करिए 8,11 करना कितने 6 कोई से भी कर सकते हैं आप 6 जो आपको आते हैं वो करना है यहाँ पर कहरा है नेश्यामा इत्यस्मिन पदे दातु अस्ती तो नेश्यामा में जो दातु हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी नी अगला है गनानती इत्यस्मिन पदे वचनम अस्ती तो यहाँ पर जो वश्चन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बहु वचनम चीक है अगला है आपका वर्दताम इत्यस्मीन पदे पुरूशय मस्ति तो यहाँ पर आपको पुरूश बताना है तो इसमें पृतम पुरूश आपका सही उत्तर होगा अगला है गच्छानी इत्यस्मीन पदे लकार अस्ति तो गच्छानी में जो लकार होगा वो लोट लकार आपका सही उत्तर होगा अधिकार इत्यस्मिन पदे उपसरगस्ती अधिकार में आपको उपसरग बताना है तो इसमें जो उपसरग होगा वो आपका हो जाएगा अधि अगला कुश्चन है सम उपसरग और करत योगे मतलब यहाँ पर कहे रहा है सम उपसरग लगाओ और करत को जोड़ो तो क्या बन जाएगा तो संस्कृत बन जाएगा अगला कुश्चन देखिए गम धातू लिटलकारश एक वचने प्रतम पुरुष में रूपम बहुती मतलब गम धातू का पिरियोग करिए लिटलकार का पिरियोग करिए और एक वचन का प्रतम पुरुष में रूप बनाईए तो इसका बने का गमिश्यती गमिश्यती आपका राइट अंसर होगा प्रतम पुरुष में और तमपुरुष की बात होती दो गमिश्यामी हो जाता अगला कुश्यन खगा गगने उत पत्ती अस्मिन वाक्ये उपसर्ग अस्ती तो देखी यहाँ पर जो उपसर्ग है वो उत है उत उपसर्ग आपका हो जाएगा तो यहाँ पर उत आप अंसर लगा देंगे आगे हम बढ़ते हैं अगले प्रेश्ण की ओर पूरा कुश्यन पेपर का सोलुशन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है अगला प्रेश्ण है प्रेश्ण नमबर तीसरा वाला बबबन देखेंगे यहाँ पर इसमें आपसे कहे रहा है विद्यार्टियो आपको इसमें किसी प्रिकार की गलती नहीं करना है आपको मैं अच्छे प्रिकार से यहां पर समझा देता हूँ इसमें भी आपको आठ मिल रहे हैं इसमें भी आपको कितने करने अच्छे करने है ठीक है तो यहां पर आप से कह रहा है कि उतो धन ज्ल को मिलाएंगे तो यहां पर उज्वल बनेगा क्या यह बात सही है तो इसमें आप लिखोगे आम सही है आम लिखना है ना और कुछ भी निकरना है इसका लबा दीर्ग संदे उदारनम सेव अस्ति यहाँ पर कहा जा रहा है कि दिर्ग संदी का जो उधारान है वो सेव है तो असत्य मतलब ना लिखेंगे ना नहीं है यह तो विरद्धी संदी का उधारान है अगला है प्रतियक इत्यस्य संदी विच्चेत प्रतिदन एक तो बिल्कुल इसमें तीसरे वाले में क्या आएगा आम आएगा अब मैं देखिए यहाँ पर दोड़ा लिखने में दिक्कत आती है तो मैं आप लोगों को निसान लगा के बता देता हूँ तीन होगा इन अपने चौता देखिए इत्यसमिन पदे हलसंदी अस्ती तो यहाँ पर आपका हलसंदी मतलब वियंजन संदी है तो यहाँ पर आपको बता देते हैं शिवो फुवंद्यहा तो यहाँ पर आपकी नहीं होगी ठीक है यहाँ पर आपकी इसमें आपका ना आ जाएगा ठीक है ना लिकेंगे आप अगला question बहुरी समासे शुदारनम दिगंबर अस्ति तो बिलकुल हो जाएगा इसमें आपका हो जाएगा आम लिखेंगे और अनुरूपम पदश समास्विग्रे रूपश योग्यम बहुती बिलकुल इसमें भी क्या लिखोगे आम महान चासो देवा महान चासो देवा इतेश समासिक पदम महादेवा बहुती बिलकुल आम और दिगु समासे शुदारनम अफ्टरद्या यस्ति तो इसमें भी आपका आम हो जाएगा ठीक है तो जहाँ पर मैंने राइट का निसान लगाया है वहाँ पर आपके लिखेंगे आम लिखेंगे और जहाँ पर और दूसरा निसान लगाया है नहीं कट वाला तो आपको बुछ लिखने का हो सकता नहीं है अब यहाँ पर हम चौते में क्या देखेंगे जोड़ी सलीलम पर्याय पदम मतलब सलीलम का पर्याय वाची बताना है तो जलम हो जाएगा मिला लीजे जलम से और सम रूपम विशेश्ची पदम इसका जो सम रूपम का विशेश्ची जो पद होगा वो सम रूपम विशेश्ची पद हो जाएगा कुटुम्ब विर्तांत और वर्सभम विशेश्चिपदम तो विशेश्चिपदम हो जाएगा दुरलबम है ना और सिग्रम का पर्यावची क्या हो जाएगा दुरूतम और प्रिसीदति का विलोम क्या हो जाएगा प्रिसीदति मतलब प्रिशन होना और प्रकुप्यती मतलब करोधित होना और संपन्न का क्या हो जाएगा वी पन्नम ठीक है इस प्रकार आपकी जोड़ी क्या कर गई यहाँ पर मिल गई है ना धियान रखेगा यहाँ पर दो कट जाएगा एक आदरता और एक प्रवासा आपका चूट जाएगा है ना यह दो चूट रहे हैं बाकी सब मिल रहे हैं है ना बाकी दो इधर से मिल रहे हैं आपकी दिख रहे हैं इधर से मिल रहे हैं चलिए बढ़ जाते हैं हम आगे अगले प्रिश्न के और अगला प्रिष्ण है आपका पांचवा, पांचवे में आपसे कह रहा है कि का पिपासिता मिर्यते, कौन प्यासा मर जाता है, तो यहाँ पर अंसर क्यों हो जाएगा आपका चात का, पेला अंसर कि कौन प्यासा मर जाता है, तो चातक पक्ची, अगला कुश्चिन, की दिर्श आपका करेक्ट अंसर यहां पर हो जाएगा कि दूसरी आएक अंसर क्या होगा वीविश्यः आपका उतर होगा वि había प्रानेक्र अपी कर अपकर खेगा अंसर आपका तीसरे उतर हो अगला प्रेशने काक चेष्ट विद्यारति की दिर से छात्र मन्याते तो कवे की जैसी चेष्ट रखने वाले के से विद्यारति शिमाना जाते हैं आदर्ष आदर्ष आपका चोंते वाले मोगा पांच वह देखिएगा धर्मधन ठक किम बहुती मतलब धर्मधन ठक को जार्म hari काप बन जाएगा ऐसा अगला खिश्टी यहां पर कहा जा रहा है कि साद्णायक कौन सा प्रिक भीचाई इदधिय करना है अगला खिश्टशन देखिए देखिए शत्री पिर्ति लगाओ गम दातु में तो क्या बन जाएगा तो ये बन जाएगा दूस्तों गता हाँ गता बन जाएगा गलती नहीं करना किसी पिरकार की एहम पटितुम गच्छामी इत्यस्मिन पदे तुमुन पिर्तिय कस्मिन पदे अस्ति यहाँ पर कह रहा है कि मैं पटितुम गच्छामी मैं पढ़ने के लिए जाता हूँ इस वाक्य में आपको जो है तुमुन पिर्तिय किस पद में लगा है तो यहाँ पर पटितुम में कौन से पिर्तिय है तुमुन पिर्तिय है अब तुम मुझे बताओ दोस्तो पटि तुम में से हमेरी कौन से दातु निकलेगी और पृतिय कौन के से निकलेगा निकल के बताइए मुझे सभी चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर आपके इन सभी प्रिष्णों के उत्तर भी असमा कम पर्यावरने किम किम दूस्ता मस्ती तो यहाँसे किम किम अटा दो और किम किम की जगह लिखो जलम बक्चम जलम बक्चम और वायू मंडलम सभी लिख भी जीगा है न वायू मंडलम और एको लिखिए धरातलम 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 चा है ना दूसी तम अस्ती इसकी जगह जो जो मैंने लिखा यहाँ पर आ जाएगा अत्वा वाली भी देख लो यहाँ पर से काटा दो और इसकी जगह लिख दो बुद्धी मान लोके में तो बहात का मुच्चते तो इसका अंसर क्या होगा बुद्धी मान इस अंसर में बड़े से बड़े बहसे कोन मुक्त हो जाते हैं तो आपका अंसर क्या होगा बुद्धी मान यहाँ इस का की जगह आप लिख देंगे सभी प्रिश्णों के अंसर आपको यहां पर देखने मिलेंगे गल्ती नहीं करना किसी फिर कर कि जो भी आपको करना हो कर देना राम लवकुषो कुत्र उपिवेसितुम कत्यती राम लवकुष को कहां बेटने के लिए कहते हैं तो यहां से कुत्र अटा दो और उसकी जगा लिखतो सिनहासने राम लवकुष से कहां बेटने के लिए कहते हैं सिहासने अगला प्रिश्ण मातु अधिका किरपा कस्मीन बहुती यहां से कस्मीन अटेगा तो इसकी जगा आजाएगा दुर्बल सुते दुर्बल सुते दुर्बल सुते और वसंतेशी गुनम का जाना थी वसंत के गुन को कोन जानती है यहां से कट जाएगा का की जगा आ जाएगा पिका पिका आपका रंसर हो जाएगा मयूरा कतम निरत्य मुद्राया मिस्तिता भहुती मयूर केसे निरत्य मुद्रा में इस्तित होता है तो इसका अंसर हो जाएगा पिछान नूद गहट्य जो मौर होता है पंको को खोलकर निरत्य मुद्रा में इस्तित होता है है ना ध्यान रखेगा तो इसका अंसर क्या हो जाएगा पिछान उद गहट्य जिसका मतलब होता है पंको को पहला कर मोर निरत्य मुद्रा में खड़ा होता है कतम अटाना है ना उसकी जगा भी जो मैंने लिखा था यह आपको लिखना है वीडियो को आप पीछे करकर देख लेना वापिस Question number 9 निर्दना जनाह कतम वित्तम उपर जित्वान जो गरीब व्यक्ति था वो कैसे धन कमाता था तो यहां से भी कतम अटाना है और इसकी जगा कतम की जगा आपको क्या लिखना है भूरी भूरी परिस्रम्य भूरी परिस्रम्य आपका क्या हो जाएगा सही उत्तर हो जाएगा अगला Question आत्मना स्रे इश्यन नरा की दिरिश्यम कर्म ना कुरियाद अपना हित्त चाने वाला व्यक्ति को कैसा कर्म नहीं करना चाहिए तो यहां से आट जाएगा की दिरिश्या और इसकी जगा आजाएगा आहितम आहितम आपका अंसर हो जाएगा आहितम अगला Question प्रत्वियाँ इसककी जाहेएते उसर्सा सोबा केन भहुती तो इस केन को आटा दो और इसकी जगा लिख़एगा एकेन एकेन राज हंसेन एकेन राज हंसेन आपको लिखना है दो नमबर लेना है गलती नहीं करना है अब प्रिश्ण निर्मान बता देते हैं आपको दो करने हैं चार दे रखें कितने करने हैं दो दो नमबर आपको मिल जाएंगे यहां पर सक सक्टी यानम कजल मलिनम दूमम मुझाती तो यहां पर आपको देखो बताना है कजल मलिनम आपने बहुत पढ़ा होगा बताईए कजल मलिनम हटाएंगे बहुत सिंपल सा है क्या आएगा इसकी जगा ठीक है बाकिये आपको मानुशात अटाना है और इस मानुशात की जगा क्या लिखना है कस्मात कस्मात लिखना है पूरा पूरा वाइक के उतारना है विबेशी की जगा यह डंडा रहा है इसकी जगा कोश्चन मार्क लगाना है बन जाएगा इसका और मैं बता देता हूँ देहनू नाम की जगा आपको लिखना है केशाम और प्रकर्ति मातरम की जगा आपको लिखना है काम तीन मैंने बता दियें एक आप बताएंगे बताएए मुझे देखता हूँ सबसे पहले कौन जवाब देता है प्रेश नमबर बारा इसमें आपको बताना है अदोलिकित वाक्यानी का कम प्रतिकति अदोलिकित वाक्यों में किसने किस से कहा ये आपको बताना है बताईए जाना में हम तश्य नाम देयां मैं जानता हूँ उनका नाम ये बात किसने कही थी किस से कही थी बताईए और तश्या दो नामनी उनके दो नाम है ये बात किसने कही थी किस से कही थी और सहाव यवदान ना चरित्र लो पाए ये बात किसने कही कि तुम उस पर भीड़ जा उसे तुम्हारे चरित्र का कोई लोप नहीं होगा कोई नुकस ने तो क्या लिखोगे आप रामाहा किस से कही थी लवकुसे लवकुशो लवकुशो आप लिखेंगे और ये बात कही थी जम्बू का ने जम्बू का ने कही थी किस्षे कही थी जम्बू का ने कही थी किस से तो ये कही थी वियाग्रम वियाग्रम ही लिख कराईएगा ठीक है और उनके दो नाम है ये किस ने कहा था और मैं जानता हूँ उनका नाम ये दोनों आप मुझे कमेंट करके बताएंगे क्योंकि यहाँ पर ये बात जो कही थी मैं जानता हूँ उनका नाम उनके दो नाम है विदुशेक्स कही थी लेकिन कही किस ने थी लवने ये ये आप कमेंट करके बताएंगे अगला कुश्यन प्रिश्ण पत्रे समा गतान इसलोकान विहाए स्वापाट्टि पुस्तकात एकम इसलोकम लिकत सुबास्तानी पार सा आपको गया लिखना है किस लोक लिखना है जो पेपर में नहीं आया है तो एक लिखने देना है यहापर दो नंबर आपको मिल प्रेश्ण नंबर चौदा इसमें असुद्ध वाक्य को सुद्ध करना है तो यहाँ पर अभी मैं आप लोगों को बता देता हूँ शेश्या गुरू हूँ प्रेश्णम प्रेश्यती तो यहाँ पर शेश्या हा गुरू नहा ठीक है शेश्या हा गुरू नहा प्रेश्णम प्रेश्यती इसमें तीसरी वक्ति आपकी लग जाएगी क्या हो जाएगा गुरू ना गुरुना आपका राइट अंसर यहां पर हो जाएगा सीश्च गुरु से प्रिश्ण पूँचता है और सह कर्मनम बदीरह अस्ती तो यहां पर करणम की जगह क्या हो जाएगा करणेन है न धियान रखियेगा करणेन आपका क्या होगा उत्तर होगा करणेन वे कान से बेरा है हरी नमहां तो हरी की जगह क्या हो जाएगा हरी यह हरी यह है नमहां और सज्जन पापम जुगुप सते है तो सज्जन हां पापम जुगुप सते इसकी जगह सज्जनात आपका राइट अंसर हो जाएगा अगला कुश्चन है आपका पंद्रवा इसमें हम देखेंगे कोई चार करने है काकाहा बहुत दी तो यहाँ पर आपको देखिए कुछ भी नहीं दिया है खालिस्तान के रूप में तो यहाँ पर आपका क्या जाएगा मेद्याहा क्या जाएगा मेद्याहा मेद्या मेद्या भक्चका इतना बड़ा सब्दा आएगा है मेद्याहा मेद्या भक्चका आपका सयुत्तरियां पर होगा दूसरा परभ्रत्य थी कतियते अही मतलब मैयूर इसमें आप लिख लो मैयूर सोरी माप कीज़ेगा इसमा आएगा पिकाहा पिका परभ्रत्यती अपी कत्यते कोयल को हम परभ्रत्यती भी कहते हैं और मयूरा मयूरा को आप बोल देंगे हम अही अही भुक अई भुक मौर को अई भुक नाम से भी जाना जाता है और इसमा आजाएगा नरा नाम नरा नाम नरा नाम ही सत्रू प्रतमो नरा नाम अगला प्रिश्ण आप देखेंगे अगला कोश्चन आप देखेंगे उदिरितो अर्तह तो इसमें खालिस्तान में किया जाएगा पशुना उदिरितह अर्तो पशुना ग्रयते और देर्यवान परिभवम ना प्रापनोती चीक है तो यहां पर ये खालिस्तान आप लोगों की किताब सही है ये बाकी भी थे चार करने थे मैंने आपको पूरे पांच बता दिये हैं तो छटा वाला आप मुझे जवाब बता दो इस खालिस्तान में ढूंड़िये कौन से जगे से ये आया हुआ है कुछ कोश्चन आप से भी पूँच रहा हूँ उनकोश्चनों के सभी जवाब जरू दीचेगा जवाब सब सब बेले उन बच्चों के आएंगे जो सब सच्चे पढ़ रहा है बाकी जो टाइम बास करने वाले एक भी नहीं बोलेगा तो बताइए मुझे कितने बच्चे इसका सही जवाब दे रहे हैं बताइए प्रिश्चन नमबर 16 इस करता किरम को आपको सही साथ जमना है लेकिन चार वाक्यों को जमना है छेदे रखें यहां पर है ना तो आपको हम छेई बता देंगे देखिए सब से पहले हम जो जमाएंगे कश्चित किर्सकाहा बलिवर्दब्याम छेतर कर्सनम कुरवन नासित एक नमबर पर गावाला आएगा जिसके बाद में जिसके बाद में आएगा घावाला वे बेलो को हल मुडवाह गंतुम सक्त चेतरे पकबाद वो बेल क्या कर रहे थे हल को नहीं उटा पा रहे थे चला पा रहे थे इतनी उनके अंदर सक्ती नहीं थी और चेतर में जिसके बाद में होता है सोरी यही आएगा तीसरे नमबर पर आपको यही आ जाएगा जिसके बाद में सुर्भी मातार होने लग जाती है तीसरे हो गया जिसके बाद में चौता आपका होगा इंदर बगवान ने उनसे पूचा था कि तुम क्यों रो रही हो तो सर्वे पत्ये सु जननी तुल्य वस्सला तो जो सुर्वी है वो बताती है मैं सभी की माता समान्डों से सभी से प्रेम करती हूँ तो उन्हों ने इंदर बगवान ने कहा था ये चौता वाला है इंदर बगवान ने कहा था गच वच सर्वम बद्रम जायते तो ये पांचवा हो जाएगा और फिर वरसबा नितवा ग्राम अगता वो दोनों बेलों को लेकर कहा जाता है घर आ जाता है तो यह पूरी इस्टोरी है मैंने आपको क्रम से यहाँ पर बता दिये तो यहाँ पर इसका जो हो जाएगा 35, 126, 35, 126, यह आपकी ट्रीक इसकी हो जाएगी है ना मतलब नमबर से क्रम से जमाना है आगे बढ़ी अगला कोश्चन वाच्ची परिवर्तन करना है बता देते हैं वाच्ची परिवर्तन यदी करना है तो देखिए यहाँ पर कहे रहा है त्वया सत्यम त्वया तो यहाँ पर त्वया की जगह क्या होगा त्वम सत्यम का सत्यम हो जाएगा त्वम सत्यम कतितवान कतितवान आपका सही हो जाएगा इसके पीछा आदा नाव लिख लेना कतितवान पेला हो गया दो करने हैं चार दे रखें और सिंगहा सर्व जन्तुनहा प्रिश्यते तो सिंगहा क्या हो जाएगा सिंहेन सिंहेन सर्व जन्तवा हा सर्व इसको टाई देते हैं सिंगेन का हो गया ना इसका सर्व जन्तवा का हो जाएगा सर्व जन्तवा सर्व जन्तवा हो जाएगा और प्रिश्यती का हो जाएगा प्रश्यते प्रश्यते आपका अंसर हो जाएगा ठीक है आगे बढ़िए और पशुना पशु का क्या हो जाएगा पशुना पशु का क्य अर्तम का अर्ता हो जाएगा और ग्रहनाती का हो जाएगा ग्रहयते यह आपका हो जाएगा ठीक है अगला है तेन का हो जाएगा सा एवम का एवम ही रहेगा वहिनी ना का हो जाएगा वहिनी हलन लगेगा पीछे वहीनी, सरीरम का सरीरा हो जाएगा और इसका हो जाएगा धीयते धीयती हो जाएगा अगला प्रिशन आप देखेंगे अटारा जिसमें आपको नीचे दीगा ये प्रिशनों को बढ़ना है और यहीं से आपको क्या देना है उत्तर देना है तो यहाँ पर देखिएगा इसका अंसर इन अंसर सभी आपको यहीं मिलेंगे बता देते हैं आपको देखिए वीडियो तो बड़ा हो रहा है कोई दिक्कर नहीं है पर आप लोगों के लिए यहाँ से पूरा कोश्चन पेपर आपका बन जाएगा अगर आपने इसका सोलुशन कर लिया तो देखिए पूँच रहा है किर्सका काभ्यम छेत्र कर्शनह कुर्वन नासित तो यहाँ पर आपका यह अंसर है पेले का है ना पेले लिख दिया मेंने फिर तयोब लिवर्द एका किद्रशासित तो तयोब लिवर्द एका सरीरें दुर्बला आसित यह दूसरा होगा है जिसके बाद में तीसरा अक्रोथ इत्यश्य पदैश्य लकार पूरुस वचनम चलिकत तो अक्रोथ में लिखिए सबसे पहले तो क्या पूँच रहा है लकार तो लिखिए लंग लकार लंग लिख दिया लंग लकार पुरुस पृतम लिखिए पृतम वचनम एक वचन तीके तीनों है अंसर मिल गए आगे बढ़िए अत्वावाला भी आप देख लो कोई दिक्कत नहीं है एक दसा पिता कतम व्यकुलो जाता तो यहां पर व्यकुलो जाता है तो एक दिन पिता यह है यहां पर सहा पिता यह अंसर आपका पेला वाला है न लिखा है एक दिन बच्चा क्या हो गए ता तो यहां पर आपका यह इसका मैं अंसर हो जाएगा यह वाला आपका अंसर हो जाएगा एक दिन पेसे बचाने के चक्कर में पेसे से पीडित होने कारण वो बस को छोड़कर पेदल जाता है तीसरे में आपको यह आजाएगा यहां से लेकर यहां तक यह तीसरा आपका हो जाएगा ध्यान रखिएगा चलो आगे हम बढ़ते हैं गुन्नी स्वा प्रिष्ण अदो लिकितम पठितवा प्रिष्णा मुत्रानी संसकत बासायाम लिकत तो इनके भी आपको यह पढ़ना है यहीं संसा देना है तो बता देते हैं के लोग के असमीन चक्चुष्मना पिरकीरता तो इसमें विद्वांश आ जाएगा पेले वाले में दूसरे में विद्वांश आयो कुत्र चक्चुष्मना तो लोग के असमीन आ जाएगा दूसरे में अगला है तीसरा केशाम वंदन चक्चुष नामनी तो अन्ये शाम वदने आपका यह हो जाएगा ठीक है अब नीचे वाले में भी देख लो इसके अंसर भी सभी कोशन के अंसर बता रहे हैं तो पूरा बताएंगे अयोग्या कानास्ति तो यहां पर आपका हो जाएगा पूरुस और के तत्र दुललबा योजा कस तत्र दुललबा अनोसदम के तो यहां पर हो जाएगा मूलम यहापका अंसर हो जाएगा तीनू पता दिये चलो आगे बढ़ते हैं बीस्वा पर skincare का यहापकर थो इसका इंसर तो इसका अंसर भी यहीं दे देते हैं, आपको पता ही देते हैं, को आवाम सौदर्यू, तो यहाँ पर हो जाएगा ल climax, एक लैलो एक कुस लैलो, यह लिना को लिका यहाँ पर, बहत्र, बहत्रवाम सौदर्यू, हम दोनों क्या हैं, जुडवा भाई है, ये लिख दीजैगा आप तो बहत्रवाम आवाम कतम सरीर सन्निवेस तो यहाँ पर हो जाएक समरूपम और आवाम को यमलो हम दोनों जुड़वा है एना ऐसा बताया था अगला प्रिश्न इसका अंसर भी बताएंगे आपको अब राये नहीं करूना पक्ची समराठ का तो इसमें तो काकाई लिख दो तुम यह लिखा है काका पेले वाले में है ना यहाँ काकी जगा क्या लिख दो काका आगे एहम विसालकाई बलसाली प्राक्रमी चा इतिका अवदत तो इसमें गजा लिख दो मेरे साबसे पर यहाँ पर अंसर ढूंड लेते हैं, यह लिकाए हैं, विसालकाई, बलसाली परग्रिमचा, गजा, है ना, ऐसा किसने कहा था, इस काक के जगा गजा लिख दो बस, मेरे साथ से, पोतित्वा इत्यसमन पदे का पृतिय यहाँ पर कह रहा है, पोतित्वा में बताइए, पृ और राइट हो जाएगा, आगे बढ़ जाओ, कोश्चन नंबर 21 आगाया, इसको भी आपको अंसर ऐसी देना है, मानव जीवनेश आदर शीला की मस्ती, तो प्रबात वेला आदर शीला थी, यह लो, पेला अंसर, छात्र कुत्र गच्चती, विद्य अध्यान आए, दूसरा हो गया, अश्य गध्यान सीर्षक लिखत, इस गध्यान का सीर्षक लिखना है, तो शीर्षक बता देते हैं, छात्र जीवन, छात्र जीवन, छात्र जीवन, आपका राइट अंसर यहां पर हो जाएगा, और छात्र जीवनेश्य महत्वम कर देना, ऐसा कर लेना, महत्वम भ पंच लक्षनम लिकत विद्यार्थी जीवन के पंच लक्षन लिखिए तो विद्यार्थी जीवन के आप पंच लक्षन यहाँ पर क्या लिखेंगे कि शात्र जीवनम मानो जीवनश ब्रवात वेलादर सिला चवर्तते विद्याद्यनाय चात्र विद्यनम गच्चती है ना उस्षा सर्व विद्यम सुकम परित्यज अहर निशम विद्यद्यनम करोती और विद्यारती अलपहारी, ग्रहत्यागी, काक्चेश्टवान, बगध्यान युक्तम, अलपनिद्रा, शुगवेद, ये बाते आप लिख देना याबर, आगे हम बात करें कोशन नमबर 22 की, तो इसमें एक आउकास का प्रातना पत्र लिखना है, आपको याद नहीं है, तो हमने डाल रखा है, प्ले लिष्ट में जाकर आप देख सकते हैं, है ना, आप ये कमेंट करके मुझे बता दीजिए, कि सर कोशन नमबर 22 का अंसर सेंट कर दो, तो मैं आपके कमेंट में ही अंसर इसका सेंट कर दोंगा, वो मिल जाएगा, ठीक है, या हमारे यूटूब चैनल पर हमने डाल रखा है, उकास का प्रातना पत्र, कोशन नमबर 23, इसमें आपको एक निबन लिखना है, एक विशे पर, संगती हो, चात जीवन हो, संसकत बासा का मेत्व हो, या आसमा का विद् पूरा आदे गंटे से उपर मैंने आपको 33 मिनिट से जादा हो चुके है, आपके लिए समय दिया है, अगर आपको अच्छा लगे, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा, नहीं लगे तो कोई दिक्कत नहीं है, और आप चाते हैं किसी पिरकार आप लोगों के लिए का नोटिफिकेशन मिल सके, धन्यवाद सातियों, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स पोर वाचिंग